सभी प्यारे बच्चों को सुप्रभात। मैं Rupnarayan Sharma, resonance senior Hindi faculty PCCP division. और आज प्यारे बच्चों आपको लेके चलता हूँ नए टॉपिक के साथ। अपन चलेंगे क्लास एट्थ हिंदी और टॉपिक हमने लिया है, यह सबसे कठिन समय नहीं है। सबसे पहले तो आपको ये याद होना चाहिए कि किसने लिखा है। जया जादवानी जी ने। कविता है, अच्छी कविता है, आशावादी कविता है। कुछ लोग कहते हैं कि अब कुछ नहीं हो सकता। एक निराशावादी भाव रखने वाले लोग, निराशा यानी निगेटिव बोलने वाले लोग, जिनकी सोच नकारात्मक हो चुकी है, उनके लिए कवयित्री जया जादवानी जी ने एक आशावादी भाव के पॉजिटिव सोचे, उसके लिए कविता आपके सामने है। तो देखें आप, देखिए मेन बात है कि फोटो भी आपके सामने है। ये है जया जादवानी जी। इनका कहना क्या है कविता के माध्यम से देखिए कि नहीं, कि नहीं, ऐसा नहीं है, यह सबसे कठिन समय नहीं। आप ऐसा नहीं कह सकते कि अब कुछ भी नहीं हो सकता, क्योंकि जैसे अपन देख रहे हैं कि प्रकृति का संतुलन बिगड़ रहा है, लेकिन हम ऐसे थोड़ी कह सकते हैं कि बिगड़ ही गया, अब कुछ भी नहीं हो सकता। नहीं, अभी भी प्रकृति के संतुलन को सुधारा जा सकता है। दूसरी बात, पक्षी आसमान में उड़ते हैं, चाहे पहले की अपेक्षा कम हो गए हों, लेकिन ऐसा तो नहीं है कि पक्षियों ने आसमान में उड़ना बंद कर दिया है, ऐसा भी नहीं है। पक्षी उड़ते हैं अभी भी। यदि उनको आ, हम अच्छी तरीके से आ, पूरे नभ को उनके लिए स्वच्छंद रखेंगे तो आगे भी उड़ते रहेंगे, नहीं तो प्रजातियां धीरे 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 क्या होती है, लुप्त हो जाती है। कहने का भाव यही है कि अभी भी दबा है चिड़ियों की चोंच में। क्या दबा है बच्चों? अभी भी दबा है चिड़ियों की चोंच में एक तिनका। ऐसा नहीं कि पक्षियों ने उड़ना बंद कर दिया है, नहीं, अभी भी चिड़िया अपनी चोंच में तिनका दबा करके अनंत आसमान को छूती है, बिल्कुल छूती है। और वह उड़ने की तैयारी में क्या करती है वो? अभी भी तैयारी में है, यानी अरे उसके, उसने रुक, रुकना बंद नहीं किया है, रुकी नहीं है वो, चलना बंद नहीं किया है। अभी भी वह प्रातः काल होते ही अपने अपने घोंसलों से बाहर आकर के अनंत आसमान की ऊंचाइयों को नापती है, यानी पक्षी भी चलायमान है, आशावादी है, उनके अंदर भी जीवन में नयापन है। तो पक्षी के माध्यम से देख लिया अपन ने, प्रकृति के माध्यम से देखो कि अभी भी झरती हुई पत्ती, बच्चों ऐसा नहीं कि प्रकृति ने अपना अस्तित्व बदल लिया, नहीं बदला। पत्तियाँ झड़ती है, नई नई पत्ते आते हैं, खिलते हैं, सुगंध महकाते हैं, यानी आज भी थामने को बैठा है हाथ एक, यानी झरती हुई पत्तियों को यह धरती अपना हाथ फैलाए बैठी हुई है, यानी प्रकृति में पेड़ पौधे भी अपने चलायमान जीवन को निरंतर चला रहे हैं। आगे चलें बच्चों, मानव का देखो आप, अभी भी भीड़ है स्टेशन पर। कहाँ पर भीड़ है? स्टेशन पर। बच्चों ऐसा नहीं कि लोगों ने चलना बंद कर दिया है, नहीं, आज भी प्रत्येक जाति, धर्म, संप्रदाय, सारे लोग एक साथ मिलकर के एक ही ट्रेन में सफर करते हैं और अभी भी एक रेलगाड़ी जाती है अपने गंतव्य तक। बच्चों, जो व्यक्ति उसमें सफर करते हैं, किसको कहाँ जाना है, कितना दूर जाना है, यानी वह ट्रेन, रेलगाड़ी आपको अभी भी लेकर के जाती है। यानी हमारे मार्ग रुके नहीं है, अवरुद्ध नहीं हुए हैं, चलायमान संसार में हम भी आगे चल रहे हैं। ये बात समझ में आ गई। जहाँ कोई कर रहा होगा प्रतीक्षा। बच्चों, आज भी हमारी भावनाएँ एक दूसरे से मिली हुई है। ऐसा नहीं है कि हमारा कोई वेट नहीं कर रहा है, हमारा, हमारी कोई प्रतीक्षा कर, नहीं कर रहा है, हमारा कोई चाहने वाला नहीं है। अरे मामा, फूफा, मौसा, मौसी, मम्मी, पापा, कोई ना कोई हमारे, हमें, हमें चाहने वाले हैं जो हमारा वेट करते हैं। ये किस बात का संकेत करता है कि हमारी भावनाएँ आज भी किसी न किसी से किसी न किसी रूप में मिली हुई है। अभी भी कहता है कोई किसी को, क्या क्या कहता है कि जल्दी आ जाओ कि अब सूरज डूबने का वक्त हो गया है। बच्चों, जिससे हमारे मन का रिश्ता जुड़ा हुआ है, मन के तार जुड़े हुए हैं, उन्हें आपकी फिक्र है। हमसे अनायास ही जब हम बाहर निकलते हैं घर के, तो परिवार में कोई ना कोई, चाहे माँ, पिता, भाई, बहन, कोई भी हो, हमसे कह देते हैं कि संध्या न होने से पहले घर पे लौट जाना। क्यों कह देते हैं? कि उनसे हमारी भावनाएं आज भी घुली हुई है। समय की नजाकत वो समझते हैं। अभी भी कहा जाता है, क्या कहा जाता है बच्चों, कि उस कथा का आखिरी हिस्सा आज भी दादी, नानी अपने बच्चों को कहानियां सुना रही है, जो पहले सुनाया करती थी राजा रानी की कहानियां, शेर डाकू की कहानियां, परियों की कहानियां, आज भले ही कम हो गई हो, लेकिन कभी न कभी तो उन कहानियों को सुना ही दिया जाता है, यानी आज भी वह कहानियां सुनी जाती है। इसका मतलब उन कहानियों का अस्तित्व अभी भी है, लेकिन आज हमने उन कहानियों को सुनना बंद कर दिया तो आने वाली पीढ़ी उन कहानियों से वंचित रह जाएगी। यानी हम क्या करें, आशावादी भाव रखें, यानी उनको आगे लेकर के चलें। आगे चले बच्चों, जो बूढ़ी नानी सुना रही है सदियों से, बिल्कुल बच्चों, दुनिया के तमाम बच्चों को, तमाम बच्चों को, इसका मतलब बच्चे शिक्षा के माध्यम से आगे बढ़ना चाह रहे हैं, प्राचीन काल की शिक्षा व्यवस्था से भी आगे निकलना चाह रहे हैं, इसलिए सभी धर्मों के बच्चे, सभी जाति संप्रदाय के बच्चे शिक्षा ग्रहण करने के लिए एक ही बस में सारे बच्चे सफर करते हैं। बिल्कुल, ये क्या है? समरसता है, यह सांप्रदायिक एकता है, सांप्रदायिक अखंडता का, सांप्रदायिक सद्भावना का प्रतीक जो हमारे बच्चे हैं वो दे रहे हैं, आज भी दे रहे हैं। अरे अंतरिक्ष के पार जाने की दुनिया से लगाएगी बचे हुए लोगों की खबर। बच्चों, ऐसा नहीं कि आज मानव केवल धरती पर रह करके धरती की ही बातें करता है, नहीं।
अरे वह अपने स्वप्न सजोने के लिए अंतरिक्ष तक की यात्रा कर चुका है, अंतरिक्ष की सारी खोज कर चुका है और वह प्रत्येक व्यक्ति तक उस खोज को पहुंचा रहा है। अरे नहीं, यह सबसे कठिन समय नहीं है, अर्थात है मानव, है मेरे मन, निराश होने की जरूरत नहीं है। अभी भी प्रकृति में, अभी भी मानव में, अभी भी जीव जंतुओं में बहुत कुछ बचा हुआ है और बहुत कुछ करना हमें बाकी है। तो प्यारे बच्चों, आपको जया जादवानी जी की कविता कैसी लगी? आप प्रतिक्रिया करके हमें ज़रूर बताएं। तो आज हम इसको यहीं पर विराम देते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।